मताईञाई दागीमा भोजन के लिए धन्यवाद खाना लग गया है हाई आई भोजिन के लिए धन्यवाद अरे गाजर अच्छी नहीं लगती शेम्ला मिर्च अच्छी नहीं लगती दूसरी सबस्यों में भी कुछ अच्छा नहीं लगता मुठ्थाईनाई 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 सबज्या नहीं खाना मुठ्थाईनाई है पर वो मुझे अच्छी नहीं लगती गाजर, सिमला, मेर्च, सबज्या खाओगी तो बहुत ताकत मिलेगी वाँ खाना जो इतना मुल्यवान है उसे नहीं खाना मुठ्थाईनाई है मुझे मचली नहीं पसंद मुझे मास नहीं पसंद मुठ्थाईनाई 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 क्या, मचली और मास नहीं खाना भी मुठ्थाईनाई है हाँ, बिल्कुल मुट्टाइनाई है मचली, मास, हलिया और दूद अच्छे से खाओगी तो तुम बड़ी हो जाओगी खाना जो इतना मुल्यवान है उसे नहीं खाना मुट्टाइनाई है बाका में अच्छा नहीं लगता हिजी के अच्छा नहीं लगता माश्रूम बिल्कुल अच्छा नहीं लगता मुट्टाइनाई मुट्टाइनाई बाका में भी, हीजी की भी, माश्रूम भी अगर खाओगी तो हर रोज तुम बहुत मजे में रहुगी ताजा और हल्का हल्का खाना जो इतना मुल्यवान है उसे नहीं खाना मुट्टाइनाई है ये भी अच्छा नहीं लगता, वो भी अच्छा नहीं लगता कोई चीज़ ऐसी है जो तुम्हें पसंद है स्टोबेगी, सेब, किले और नारिंगी बहुत पसंद है ये अच्छी बात है कि ये मुट्टाइनाई नहीं है लेकिन सिर्फ फल खाओगी तो फिर ये मुट्टाइनाई है इसके साथ साथ दूसरी चीज़े भी खानी चाहिए तुम्हें पर चावल अच्छा नहीं लगता, ब्रेड भी अच्छी नहीं लगती मुट्टाइनाई है? मुट्टाइनाई चावल भी, ब्रेड भी, उदोन और सोबा भी बहुत जरूरी है खाना जो अच्छे से खेलने के लिए ताकत दे नहीं खाना मुत्थाईनाई है एक दाना भी बिना छोड़े खाना चाहिए क्यों खाना नहीं छोड़ना चाहिए? भोजन के लिए अन और बाकी चीजें भी सब के लिए बहुत आदर से उगाई जाती है सब को खाने में स्वादिष्ट लगे इसलिए उसे पकाया भी जाता है प्यार की कोमल भावनाओं से भरा होता है ये सब ऐसे भोजन को छूटा छोड़ देना तो मुत्थाईनाई है ना? इसलिए हमें धन्यवाद की भावना से खाना खाना चाहिए और अधुरा जूटा नहीं छोड़ना चाहिए देखा खा लिया ना? खाना देने वाले के लिए धन्यवाद धन्यवाद की भावना से खाना शुरू करने का मतलब है जीवन मिलना क्योंकि खाना मिले तो जीवन मिलता है मोत्ताईना ऐसा शब्द है जो जीवन का महत्वब बताता है प्राइब है कर दो कर दो कर दो